अगले महीने यानी कि फ़र्स्ट जुलाई से जब आप बाजार जाएँ तो अपने इर्द गिर्द नजर घुमाइएगा, देखिएगा कि क्या अभी भी पेय पदार्थों के साथ plastic का पाइप दिया जा रहा है। आपकी पसंदीदा कैंडी क्या अभी भी किसी plastic से चारों तरफ लपेट कर बेची जा रही है? क्या मिठाई के डिब्बे अभी भी पारदर्शी plastic फिल्म से पैक किए गए हैं? अगर ऐसा नहीं है तो मानकर चलिए कि भारत ने single-use plastic के खिलाफ अपनी जंग शुरू कर दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चार साल पहले single-use plastic के उपयोग को चरणबद्ध तरीके से खत्म करने की शपथ ली थी। उसके बाद अब एक जुलाई से देश इस दिशा में अपना पहला कदम उठाने जा रहा है। भारत में एक जुलाई से single-use plastic का इस्तेमाल पूरी तरह से प्रतिबंधित हो जाएगा। सरकार इसमें अब किसी भी तरह की छूट नहीं देने वाली है। सरकार के इस फैसले की वजह से पैक्ड यूज सॉफ्ट ड्रिंक्स और डेयरी प्रोडक्ट बनाने और बेचने वाली कंपनियों को तगड़ा झटका दिया है। एक जुलाई से इस प्रतिबंध के लागू होने के बाद बेवरेज कंपनियां plastic स्ट्रॉ के साथ अपने प्रोडक्ट को नहीं बेच पाएंगी। इसलिए अमूल, मदर डेयरी और डाबर जैसी कंपनियों ने सरकार से निवेदन किया था कि वो अपने फैसले को कुछ समय के लिए टाल दे। सरकार ने अभी single-use plastic से बने 19 आइटम पर बैन लगाया है। एक जुलाई से इन आइटम्स को बनाने, बेचने और स्टोर करने और एक्सपोर्ट करने पर पूरी तरह प्रतिबंध लग जाएगा। ये प्रतिबंध इसलिए लगाया जा रहा है ताकि single-use plastic के कचरे से होने वाले प्रदूषण को कम किया जा सके। जिन आइटम्स पर प्रतिबंध लगाया जा रहा है उनमें है plastic स्टिक वाले ईयरबड्स, गुब्बारे के लिए plastic स्टिक, plastic के झंडे, candy stick, ice cream stick, thermocol, plastic की प्लेट, कप, गिलास, कटलरी, कांटे, चम्मच, चाकू और स्ट्रा के साथ साथ ट्रे भी, मिठाई के डिब्बों को रैप या पैक करने वाली फिल्म भी, इनविटेशन कार्ड जो रैप किया जाता है वो भी, सिगरेट के पैकेट पर जो मोम लगाया जाता है उसे भी, और साथ ही 100 माइक्रोन से कम के plastic या पीवीसी बैनर और साथ ही स्टिर को भी। Single-use plastic पर्यावरण के लिए बेहद खतरनाक है। ऐसे plastic ना तो डिकम्पोज होते हैं और ना ही इन्हें जलाया जा सकता है। इनके टुकड़े पर्यावरण में जहरीले रसायन छोड़ते हैं जो इंसानों और जानवरों के लिए खतरनाक होते हैं। इसके अलावा single-use plastic का कचरा बारिश के पानी को जमीन के नीचे जाने से रोकता है, जिससे ग्राउंड वाटर लेवल में कमी आती है। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक दुनिया भर में हर एक मिनट में 10 लाख plastic बोतल खरीदी जाती है, जबकि 5 लाख करोड़ plastic बैग का इस्तेमाल हर साल होता है। Plastic से बने आधे से ज्यादा प्रोडक्ट सिंगल यूज के लिए बने होते हैं। इस कारण धरती पर plastic कचरा इकट्ठा होता जा रहा है। संयुक्त राष्ट्र का अनुमान है कि हर साल 40 करोड़ टन plastic कचरा पैदा होता है। पर्यावरण मंत्रालय के अधिकारियों ने एक न्यूज़ एजेंसी को बताया कि सिंगल यूज plastic से बने 19 आइटम्स को एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत प्रतिबंधित किया गया है। अगर अब कोई भी इन आइटम्स का इस्तेमाल करता नजर आता है तो उस पर भारी जुर्माना लगाया जाएगा, चाहे वो उपभोक्ता हो या फिर दुकानदार। और ये भी कहा जा रहा है कि पहली बार अगर ये किसी दुकानदार के पास जो भी बैन किया गया है आइटम वो मिलता है तो पहली बार पाँच सौ रुपये जुर्माना जो है वो लगाया जाएगा। उसके बाद अगर फिर ये मिलता है तो इस जुर्माने को बढ़ाया भी जा सकता है। ये एक जुलाई यानी कि अब से एक दिन बाद ये शुरू हो जाएगा और देखना होगा किस तरह से पूरे भारत में अब इसे बैन किया जाता है, क्योंकि भारत, अगर भारत सरकार की बात की जाए तो उन्होंने अपनी तरफ से पूरा ये निष्कर्ष निकाल लिया है कि अगर plastic जो ये सिंगल यूज plastic है उसे बंद करना है तो उस पर बैन लगाना बहुत ज़रूरी है। अब देखना होगा कि किस तरह से जो कंपनियां हैं जो अपनी तरफ से गुहार लगा रही थी कि हमें थोड़ा समय दिया जाए ताकि हम इसका कुछ और विकल्प निकाल सके, लेकिन सरकार ने सीधा कहा है कि अब समय नहीं है, क्योंकि पहले ही इतना ज़्यादा कचरा जो है वो पैदा हो चुका है, एनवायरनमेंट काफ़ी ज़्यादा नुकसान में चल रहा है। अ, इंसानों की बात की जाए या जानवरों की बात की जाए, हर कोई जो है इससे कहीं ना कहीं नुकसान में जा रहा है। और अगर अभी इसको, अ, शुरुआत में नहीं लाया गया, अगर अभी इस पर बैन नहीं लगाया गया तो काफ़ी देर हो जाएगी। अब देखना होगा कि किस तरह से अब बैन की शुरुआत होती है और क्या जुर्माना सच में लोगों या दुकानदारों पर लगाया जाता है। फिलहाल दीजिए इजाजत, दीपक भंडारी के साथ राहुल सिंह, the state Sentinel के लिए नमस्कार।